Hello students, welcome back to our YouTube channel NB creator. तो हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें हमें प्रूव करना है integration zero to infinite e to the power minus x square d x equal to under root pi by two. इसको हमें प्रूव करना है बाई इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म की सहायता से या लाप्लास ट्रांसफॉर्म की सहायता से, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको पहले देखते हैं इस तरीके से। दो से तीन सवाल आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आपका साइन वाला, एक कॉस वाला और एक ए वाला, ठीक है ना। तो पहले हम इसको लेट करते हैं। तो यहाँ पर हमने लेट किया है, जो हम लेट करेंगे लास्ट में हम उसको पुनः प्रतिस्थापित करेंगे। तो एफ ऑफ टी हम इसको मानते हैं f of t integration zero to infinite e to the power minus, यहाँ पर हम क्या कर देंगे, टी मान देंगे एक्स स्क्वायर डी एक्स, यानी यहाँ पर एक फंक्शन हम टी कर रहे हैं पुट, ठीक है ना। तो हमारा then नीचे से लिखेंगे, then अगर हम इसका लाप्लास निकालेंगे, Laplace of f of t, तो क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो टू इनफाइनाइट्स। अब हमारा जो इस, इसका लाप्लास निकालते हैं तो क्या होता है, जैसे आपने पढ़ा है e to the power minus s t f of t d t, और जो एफ ऑफ टी था इसको हमने माना था, है ना। एफ ऑफ टी की वैल्यू हमने क्या मानी, पुट की, ये हमारी बाय द डेफिनेशन होता है, ठीक है ना, लाप्लास ट्रांसफॉर्म का। तो e to the power minus s t और हमारा ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, integration zero to infinite e to the power minus t x square d x, और बाहर हमारा ओवर क्या हो जाएगा, डी टी, ठीक है ना। तो इतना आपको समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, डी टी को अंदर लेंगे और डी एक्स को हम बाहर कर देंगे। तो नेक्स्ट में हम देखते हैं integration zero to infinite e to the power minus s t, ठीक है, इतना आपको समझ में आ रहा है। E to the power minus s t, हम क्या करेंगे, इस एस टी को भी अंदर ले आएंगे, है ना। तो आ, या हाँ, पहले हम एक काम कर लेते हैं, इसी को कर देते हैं, integration zero to infinite e to the power minus t x square d t को अंदर लिया और हमने क्या किया, डी एक्स को बाहर कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में इसी में देख देते हैं, हम नीचे कर देते हैं कि जो इंटीग्रेशन जीरो टू हमारा क्या है, इनफाइनाइट्स। अब लगाएंगे ब्रैकेट, फिर integration zero to infinites e to the power minus s t को हमने क्या किया, अंदर, और हमारा क्या बचा था, e to the power minus t x square, और हमारे यहाँ पर क्या है, डी टी, और बाहर हमारा क्या आ जाएगा, डी एक्स। अब हमारा जो इतना वाला फंक्शन है, ये हमारा फंक्शन किसका है, लाप्लास ऑफ, हमारी जो डेफिनेशन किसकी बन रही, लाप्लास ऑफ इस वाले फंक्शन की, है ना। बाय that Laplace डेफिनेशन लिखा था ना लाप्लास ट्रांसफॉर्म की, तो वही डेफिनेशन बन गई। तो हम नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हैं इसको देखते हैं। तो देखिएगा अब हम इस स्टेप में हम पहले पिछला वाला स्टेप उतार लेते हैं एक बार। Integration ज़ीरो टू Infinite हमारा क्या था, यहाँ पर ब्रैकेट लगा था Integration ज़ीरो टू Infinite, यहाँ पर e to the power minus s t into e to the power minus t तो हमने माना था एक्स स्क्वायर और हमारा एक इसका डी टी का, ठीक है ना, ब्रैकेट बाहर बंद के हमारा क्या है डी एक्स। अब आपको इतना वाला जो हमारा फंक्शन दिख रहा है इधर हमारे डेफिनेशन से किससे दिख रहा है, देखिएगा ये हमारा डेफिनेशन किससे दिख रहा है, बाय the Laplace transform. हम क्या लिख सकते हैं, Integration ज़ीरो टू Infinite, इसको हम चाहें तो लाप्लास इनटू पूरा ए वाला फंक्शन आ सकता है, तो e to the power minus t x square हमारा क्या हो जाएगा डी एक्स। समझ में आ गया। अब हम इसका लेंगे लाप्लास, तो हम इसका लाप्लास लेने पर हमें क्या मिलेगा, Integration ज़ीरो टू Infinite, इसका हमारा e to the power minus x square, इसको हम मानेंगे e to the power a t, a t का हमारा क्या होता है one upon s minus a, तो हमारा इसका क्या हो जाएगा डी एक्स और हमारा एक्स एक्स एस स्क्वायर, ठीक है ना, एस स्क्वायर एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर तो प्लस का ए स्क्वायर है ना, तो हमारा क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। फोर हम यहाँ पर अगर आगे लिख देंगे e to the power a t बराबर क्या होता है वन अपॉन हमारा क्या होता है एस माइनस ए। देखिएगा अगर हमारा यहाँ पर ए बराबर हमारा टी बराबर हमारा माइनस वन दिया गया है और ए बराबर क्या दिया गया है एक्स स्क्वायर, तो हमने ए बराबर यहाँ पर क्या रखा एक्स स्क्वायर और यहाँ पर टी बराबर हमारा क्या दिया गया है टी बराबर माइनस सेवन, तो यहाँ पर वैसे हमारी क्या कहते हैं इसका जो लाप्लास ट्रांसफॉर्म होता है वो क्या होता है वन अपॉन एस माइनस ए, यहाँ पर हम कर देते हैं जैसे कि Laplace of e to the power minus t x square, ठीक है। अगर हम Laplace e to the power a t तो क्या होता है इसका one upon s minus a होता है कि नहीं होता है। अब यहाँ पर हमारा क्या है ए बराबर हमारा क्या दिया गया है एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, तो ए बराबर हम एक्स स्क्वायर रखेंगे, कि क्या दिया गया ए बराबर माइनस एक्स स्क्वायर, तो हम यहाँ पर one upon s minus minus plus x square, तो हमारा क्या मिला d x upon s plus one upon s plus x square. अब आ गया समझ में ये कहाँ से आया। अब हम इसको चाहें तो क्या लिख सकते हैं integration zero to infinite d x upon, इसको हम अंडर रूट एस से लिख सकते हैं s square plus x square, ठीक है ना। अब हमें करना है इसका इंटीग्रेशन, तो आपने इसका इंटीग्रेशन पढ़ा है क्या होता है integration zero to infinite d x upon s square, यानी ए का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, देखिएगा ए का square plus x square tan inverse होता है, tan inverse a upon x square, तो हमारा क्या हो जाएगा one upon under root s tan inverse एक्स अपॉन क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू क्या है, अंडर रूट एस। लिमिट हमारी क्या दी गई, ज़ीरो टू Infinite. तो upper limit minus lower limit करेंगे तो हमारा क्या आएगा, देखो टेन Infinite तो हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा वैल्यू पाई, और हमारी इस तरीके से हमारी क्या मिल जाएगी pi upon two root S, ठीक है ना। एस वहाँ पर वहाँ पर टेन ज़ीरो की वैल्यू और टेन Infinite की वैल्यू क्या होती है पाई। तो हमारी इस तरीके से हमें क्या मिल गई, यहाँ पर पाई बाई टू मिलेगी, तो pi by two into under root S. अब हम क्या करेंगे, ये हमारी जो वैल्यू मिली है इसको हम क्या करेंगे, पहले हम क्या निकालेंगे इसमें, ये हमारी किसकी आई है, चूंकि वैल्यू हमारी किसकी है एफ ऑफ टी की, तो एफ ऑफ टी बराबर हमारा क्या है पाई बाई टू हम बाहर निकाल लेंगे। अब क्या है अंडर रूट एस मिला है, है ना, और इसी में हम निकालेंगे लाप्लास, ये हमारी लाप्लास ट्रांसफॉर्म की है, है ना। तो पहले हम हाँ इंटू वन अपॉन हम अंडर रूट एस लिख देते हैं। अब हम टेकिंग क्या करेंगे, इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म लेंगे, ये हमारी इसकी वैल्यू मिली है, तो लिखेंगे टेकिंग, जिसका हम लाप्लास ट्रांसफॉर्म करते हैं उसका हम क्या करते हैं इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म करते हैं, आपने सीखा भी होगा इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म। तो इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म करने पर यहाँ पर तो ये एफ ऑफ टी की वैल्यू आ गई, यहाँ पर pi by two into inverse Laplace transform of one upon under root S, one upon under root S यानी एस की power one by two, S की पावर वन बाई टू करेंगे तो यानी हमारा क्या मिलेगा, यहाँ पर हमारी पूरी वैल्यू मिल जाएगी पाई बाई टू, ठीक है ना। और वन अपॉन रूट पाई तो पाई की पावर टू यानी अंडर रूट पाई इंटू हमारा क्या मिलेगा टी। तो इस तरीके से हमारी जो वैल्यू मिलेगी, देखिएगा यहाँ पर हमारी क्या मिली f of t equal to हमारा क्या मिला one upon two into pi की पावर पाई अपॉन हमारा क्या है टी की पावर वन बाई टू। तो हम क्या लिख सकते हैं एफ ऑफ टी बराबर एक बटे दो under root pi upon under root T लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। चूंकि ये वैल्यू हम बाई इक्वेशन फर्स्ट से लिखेंगे, क्या लिख सकते हैं integration zero to infinite e to the power minus क्या माना था t x square d x बराबर हमने क्या माना one upon two into under root pi upon under root T. चूंकि अगर हम यहाँ पर t equal to one put करते हैं तो put t equal to one put करने पर हमारा क्या आएगा hence integration zero to infinite e to the power minus x square d x बराबर हमारे क्या है under root pi by two. और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। तो I hope कि आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा कैसे हमने ये प्रूव किया है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें। और जिस भी बच्चों को इसके Handwritten नोट्स परचेज करने हो वो हमारे व्हाट्सएप पर हमसे संपर्क कर सकता है। फिर मिलते हैं। आपको जिस भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो आप कमेंट बॉक्स में या हमारे व्हाट्सअप नंबर पर क्वेश्चन भेज सकते हो, हम आपके लिए उसकी वीडियो भी तैयार कर देंगे। धन्यवाद।